नमस्कार साथियों, देखेंगे आज उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए यूपी जीके का एक और टॉपिक, उत्तर प्रदेश के प्रमुख केंद्रीय विश्वविद्यालय। आइए देखते हैं। सबसे पहले इलाहाबाद विश्वविद्यालय। इलाहाबाद विश्वविद्यालय कहाँ पर है? इलाहाबाद में है। इसकी स्थापना जो है अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में हुई थी। कब? अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में। यह उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। कौन सा? उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है इलाहाबाद विश्वविद्यालय। इसकी जो है स्थापना सर विलियम म्यूरो ने के देखरेख में की गई थी, विलियम म्यूरो के देखरेख में। तो इतना आपको पता होना चाहिए। इसके बाद है अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, जो कि अलीगढ़ में है। कहाँ पर? अलीगढ़ में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बीस में हुई थी। देखिए, इसे हम ए एम यू भी बोलते हैं। यह उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना केंद्रीय विश्वविद्यालय है। उत्तर प्रदेश का, किसका? उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना केंद्रीय विश्वविद्यालय। ध्यान दीजिए, कन्फ्यूजन नहीं होना है, दोनों क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलता है। क्वेश्चन कहेगा कि उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय इलाहाबाद विश्वविद्यालय, उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना केंद्रीय विश्वविद्यालय अलीगढ़ विश्वविद्यालय, क्योंकि इलाहाबाद विश्वविद्यालय है यह केंद्रीय विश्वविद्यालय आपका दो हज़ार पाँच ईस्वी में बना था। कब? दो हज़ार पाँच ईस्वी में। ठीक है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, इसकी स्थापना जो है सर सैयद अहमद खान द्वारा की गई थी। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आपके देखने को मिलता है। ठीक है। उसके बाद है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, जिसे हम बी एच यू कहते हैं, जो कहाँ पर है? वाराणसी में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में, सन को भी आपको याद करना है, उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में होती है। इसके जो स्थापना जो है किसने किया था? Madan Mohan Malviya. Very very most important question है, यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलता है। इसकी स्थापना किसने किया था? मदन मोहन मालवीय ने किया था उन्नीस सौ सोलह ईस्वी। सन को भी आपको याद करना है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में है। ठीक है। उसके बाद है राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमान विश्वविद्यालय, कहाँ पर है? पहले रायबरेली में बनाया गया था दो हज़ार तेरह में, लेकिन यह फुर्सतगंज अमेठी में, इस समय कहाँ पर है? फुर्सतगंज आपके अमेठी में है। कहाँ पर? फुर्सतगंज अमेठी में है। ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। दोनों ऑप्शन में आपके दे सकता है, कभी-कभी, कभी-कभी एक ही देगा। उसके बाद है रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय, कहाँ पर है? झांसी में। कहाँ पर? झांसी में। दो हज़ार तेरह में इसकी स्थापना होती है। कहाँ पर? झांसी में। कौन बनाया था, इनसे क्वेश्चन नहीं देखने को मिलता है। जो है बता दिए तीन, बी एच यू हो गया, ए एम यू, मुस्लिम यूनिवर्सिटी और आपका इलाहाबाद यूनिवर्सिटी। इसकी स्थापना किसने किया था, यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलता है, लेकिन इनसे भी मिला नहीं है, इसलिए इनको नहीं लिखा गया है। तो रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय आपके झांसी में है, 2013 में केंद्रीय विश्वविद्यालय बना था। उसके बाद है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय कहाँ पर है? लखनऊ में है, उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय कहाँ पर है? लखनऊ में। तो इस तरह से आपका केंद्रीय विश्वविद्यालय कंप्लीट होता है। उत्तर प्रदेश का विश्वविद्यालय जो भी कुछ बचे होंगे, कृषि विश्वविद्यालय कुछ बचे हैं, उनको अगले वीडियो में या किसी और वीडियो में लाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में।